नमस्कार, CityLive में आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है। मैं हूँ दीपक गोस्वामी और आप इस समय देख रहे हैं CityLive. हम लगातार हमारे दर्शकों को लगातार ये बता रहे हैं कि कोरोना वायरस जो है किस तरह घातक होता है और इससे किस तरह हमको बचाव करना है। इसी श्रृंखला में आज हमारे साथ मौजूद हैं राजस्थान के ही नहीं बल्कि देश के जाने माने doctor doctor Ashok Chaudhary. Ashok ji, आपका हार्दिक स्वागत है।
जी नमस्ते, धन्यवाद।
अशोक जी, सबसे पहले हम आपको ये बताना चाहेंगे कि हम CityLive के माध्यम से लगातार लोगों में जागरूकता ला रहे हैं, लोगों को ये बता रहे हैं कि इस जो वायरस है कोरोना वायरस, इसका जो बचाव है यही अपने आप में सबसे बड़ा उपचार है, क्योंकि इसके अभी तक किसी भी तरह की कोई दवा नहीं बनी है, तो हम इससे कैसे बचें। आज हम आपसे जानना चाहेंगे कि हमारे जो दर्शक हैं उनको आप क्या सजेशन देना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे कि कोरोना वायरस आखिर है क्या और इससे कैसे बचाव हो संभव है।
जी सर, ये जो कोरोना वायरस है ये कोई नया नहीं है। अब इसकी जो इसके अंदर म्यूटेशन हो गया है और इसीलिए अभी इसका कोई अभी तक तोड़ नहीं ढूंढ पाए हैं डॉक्टर्स और वैज्ञानिक।
तो इस तरह हम इससे कैसे बचाव पा सकते हैं, कैसे हम बचाव कर सकते हैं इससे?
जी, अभी तक की रिसर्च के उसके अनुसार तो इसका एक ही उपाय है और वह है आइसोलेशन,
जी,
कंप्लीट आइसोलेशन। चाहिए वो जिसको कोरोना का अटैक हो गया है या जिसको नहीं हुआ है, दोनों ही तरीके के लोगों को आइसोलेशन ही इसका एक उपचार अभी तक समझ में आ रहा है डॉक्टर्स को और वैज्ञानिकों को।
doctor साहब, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि मान लीजिए अगर किसी को खांसी जुकाम होता है तो वो नॉर्मल भी खांसी जुकाम हो सकता है, ऐसी स्थिति में उसे क्या करना चाहिए? क्योंकि लोग हॉस्पिटल में जाते हुए जो चौदह दिन का आइसोलेशन बताया जा रहा है उसमें चौदह दिन में लोगों के अंदर घबराहट काफी है कि हॉस्पिटल में क्या होगा क्या नहीं होगा। तो आप क्या सजेशन देना चाहेंगे, किस तरह से वो अपने आप को सुरक्षित रखें, और अगर घर में मान लीजिए रूटीन में कई बार खांसी जुकाम बुखार होता है तो उससे कैसे हम निपट सकते हैं?
जी, ये कोई अलग तरीके का कोई वो नहीं है रोग। इसके अंदर भी जो फ्लू लाइक सिम्टम्स होते हैं, जैसे खांसी, जुकाम, बुखार आना, उसी तरीके के सिम्टम इसके अंदर है। लेकिन इसके अंदर उनकी सीवियरिटी ज्यादा हो जाती है और हम शुरुआत में चाहें तो चूंकि वो फ्लू लाइक सिम्टम्स होते हैं, हम घर पे रह के और आवश्यकता हुई तो अपने चिकित्सक से सलाह लेके इसका निदान करवा सकते हैं।
अभी इसमें सबसे बड़ी चीज या सबसे ध्यान रखने वाली चीज कौन सी हो सकती है? जैसा कि आपने भी बीच में मैंने देखा था कि आपने कई लोगों को निःशुल्क दवा भी वितरित की थी, तो उस वो कौन सी दवा थी, उससे क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं?
जी, कोरोना वायरस के अंदर या कोई भी वायरल जो इन्फेक्शन होता है उसके अंदर हमारा जो बॉडी होता है, हमारी बॉडी का जो इम्यूनिटी होता है वो स्वतः ही उस वायरल इन्फेक्शन को खत्म करता है, उसके खिलाफ फाइट करके और रोगी को अपने आप को स्वयं को ठीक कर लेता है। उसी तरीके से होम्योपैथी के अंदर जैसे कुछ मेडिसिन थी या हैं, जैसे इन्फ्लुएंजिनम है, जेल्सीमियम है, ब्रायोनिया है, आर्सेनिक एल्ब है, इस तरीके की दवाइयां हैं जो कि व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता, जो इम्यूनिटी हम जिसको बोलते हैं, उसको बूस्ट अप करता है। तो अभी एक ट्रेंड में चली है आर्सेनिकम एल्बम, जिसको कि डॉक्टर्स ने अपने अपने स्तर पे सर्कुलेट भी किया, जिससे जो भी व्यक्ति हैं उनकी इम्यूनिटी थोड़ा बूस्टअप हो जाए।
doctor साहब, हमारे जो दर्शक हैं वो ये भी जानना चाहते हैं कि घर में रहकर वो किस तरह का पौष्टिक आहार लें जिससे कि जो उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता है, जो इम्यूनिटी सिस्टम उनकी बॉडी का है, वो ज्यादा मजबूत हो। आप क्या सजेस्ट करेंगे?
जी, एक तो हमारे जैसे भारतीय परंपरा के अनुसार सबसे पहले तुलसी है, जिसको हम आ, माना जाता है कि ये हमारी इम्यूनिटी को बूस्टअप करती है, उसका हम सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा नींबू है, संतरा है, गिलोय है, इनको लेके भी हम अपनी इम्यूनिटी को बूस्टअप कर सकते हैं। जी।
जो 60 से 65 साल से बड़ी उम्र के लोग हैं या फिर जो बच्चे हैं, उनको ज्यादा ये वायरस जो है होने की के चांसेस बनते हैं।
जी
आप क्या सजेस्ट करना चाहेंगे?
जी, ये होने को तो किसी भी ग्रुप में हो सकता है, लेकिन ये जो ज्यादा नुकसान कर रहा है वो ओल्ड एज ग्रुप जो पीपल है उनको ज्यादा कर रहा है। उसके पीछे वही कारण है कि उनका इम्यूनिटी वीक हो जाता है बुजुर्ग लोगों का, तो इसलिए उनको जो मोर्टेलिटी है उनके अंदर जो नुकसान होता है वो बुजुर्ग लोगों में ज्यादा हो, क्योंकि उनका इम्यूनिटी सिस्टम इतना स्ट्रांग नहीं होता है कि वो इस वायरल अटैक को झेल पाए।
करने चाहिए कि वो जॉइंट फैमिली में रहते हुए भी इस बीमारी से दूर रहें?
जी, अभी तक जो आ, हम जो भारतीय जो समाज है उसके अंदर ये अभी स्टेज थ्री में नहीं गया है। इसके अंदर जो भी इन्फेक्शन पाए गए हैं ज्यादातर वही लोग हैं जो फॉरेन से आए हैं या जो उनके डायरेक्ट कांटेक्ट में थे। जो आम जन है उनके अंदर हम अपने घर में आराम से जैसे पहले की तरह रहते हैं उसी तरीके से रहें, बस अपने आप को आइसोलेट कर लें। हम जितने मेंबर्स हैं वो घर के अंदर रहें, हम घर से बाहर नहीं जाएं और अगर अति आवश्यक है और घर से बाहर जाएं तो भी वापस आके अपना सबसे पहले हाथों को ढंग से साबुन से धोएं और घर के अंदर भी जब हम रह रहे हैं तो बार-बार अपने हाथों को धोते रहें और इस तरीके से हम अपने आप को इस वायरल डिजीज से बचा सकते
Doctor Ashok Choudhary, आपने जैसा कि अभी खुद ये माना कि अभी हम तीसरे स्टेज पे नहीं आए हैं, यानी कि अभी हम सेकंड स्टेज पे चल रहे हैं, थर्ड स्टेज पर अभी नहीं आए हैं, तो थर्ड स्टेज पर आने पे किस तरह की परेशानियां हो सकती हैं और इन परेशानियों से हम कैसे बच सकते हैं, ये बताइए प्लीज।
हैं। जी जी जी, थर्ड स्टेज पे आने पे अगर सभी लोगों ने समझदारी से काम लिया और सबने अपने आप को आइसोलेट कर लिया तो ये हमारे जो समाज है उसमें घातक सिद्ध नहीं होगी। लेकिन अगर कहीं भी लापरवाहियां रही, हमने अपने आप को आइसोलेट नहीं किया या हम क्राउडेड प्लेसेस में जाते रहेंगे तो फिर ये बड़ी तेजी से फैलेगा। और फिर जैसे अभी हमने देखा ईरान था और इटली जो कि अपने आप में एक समृद्ध देश है उसके अंदर घातक परिणाम आ रहे हैं। इस तरीके के घातक परिणाम अगर हमने सावधानियां नहीं बरती, हमने जो गवर्नमेंट एडवाइजरी दे रही है उसको नहीं फॉलो किया तो निश्चित रूप से तब ये घातक सिद्ध होगा।
और doctor साहब, हम आपसे यहाँ पर यह भी जानना चाहेंगे, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जो इटली है वो दुनिया में दूसरे नंबर पे है हेल्थ को लेकर, वहां पे जो हेल्थ की जो स्थिति है वो सेकंड नंबर पे आती है पूरे विश्व में। उसके बावजूद भी वहां पर इतना ज्यादा, सबसे ज्यादा दुनिया में इटली में लोगों की जान गई है और लोग वहां पर संक्रमित है। तो क्या कारण मानते हैं कि वहां के लोगों ने क्या ऐसा किया कि सरकार के आदेश की पालना नहीं की या जो सोशल डिस्टेंस है उसको बरकरार नहीं रखा? आप क्या मानते हैं क्या कारण रहे होंगे?
जी, निश्चित रूप से यही रहा है कि वहां लोगों ने इसको सीरियसली नहीं लिया और ये स्टेज थ्री में गया। उस समय जाके लोगों ने इसको लेके सीरियस हुए, तब तक ये जो कॉमन पीपल था उसके अंदर फैलने लग गया। और इसीलिए इटली एक समृद्ध देश होते हुए भी हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छी पोजीशन में होते हुए भी इसके परिणाम इटली को भुगतने पड़े।
doctor साहब, हम यहाँ पर भी देख रहे हैं कि जो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, उन्होंने भी पूरा एक दिन कल जो है वो बंद रखा था और सारे राज्यों में, राजस्थान में भी 31 तारीख तक, 31 मार्च तक मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ये आदेश दे दिया है कि यहाँ पर पूरी तरह से लॉकडाउन किया जाए। लेकिन बावजूद इसके आज जयपुर शहर में या कई इलाके ऐसे थे जयपुर के या राजस्थान के, अगर हम उदयपुर की बात करें या जोधपुर की बात करें या बीकानेर की बात करें, तो लोग वहां पर भी अभी अवेयर नहीं है। वो लगातार मार्केट में घूमने के लिए जा रहे हैं, वो सेल्फी लेने के लिए जा रहे हैं, वो परिवार को ऐसे घुमा रहे हैं जैसे किसी पर्यटक स्थल पे आए हों। तो आप ऐसे लोगों को क्या कहना चाहेंगे?
इसका जैसे अभी अपन मैंने अभी बताया कि आइसोलेशन ही इसका एक तरीका है। अगर ये लोग इस चीज को नहीं समझ पा रहे हैं तो निश्चित रूप से घातक परिणाम होंगे और सरकार निश्चित रूप से स्ट्रिक्ट एक्शन लेगी। जैसे अभी आज पंजाब में हुआ था कि वहां के लोगों ने गवर्नमेंट की एडवाइजरी को नहीं मान रहे थे और इसी तरीके से वो घूम रहे थे, तो सरकार ने अब वहां पे कर्फ्यू लगा दिया है। ऐसा ही फिर यहाँ पर भी करना पड़ेगा निश्चित रूप से सरकार को, और जब कर्फ्यू लगा देंगे तो निश्चित रूप से लोग बाहर नहीं निकलेंगे और अपने आप को आइसोलेट करें।
देखिए, सरकार है, चाहे केंद्र सरकार की बात करें या राज्य सरकार की बात करें या सामाजिक संस्थानों की बात करें या आप जैसे जो डॉक्टर्स हैं उनकी बात करें या हमारे पुलिसकर्मी हैं, बिजली विभाग के हैं या जो स्वास्थ्य विभाग के हैं, ये सारे लोग जो है अवेयरनेस में है और पूरी तरह से सब लोगों को जागरूक भी कर रहे हैं। बावजूद इसके आम जनता जो है वो मान नहीं रही है और लगातार जो कांग्रेस के विधायक हैं उन सभी लोगों ने एक-एक लाख रुपए और अपनी जो सैलरी है वो भी देने की बात कही है। तो आप जो सामाजिक संगठन है या जो दूसरे लोग हैं उनको क्या संदेश देना चाहेंगे? क्योंकि आप जैसे जो doctor हैं उनके लिए भी कल सभी ने तालियां, थाली और शंखनाद कर कर आपका धन्यवाद दिया था आप लोगों का, लेकिन उसके बावजूद लोगों में जागरूकता नहीं है। तो एक doctor होने के नाते आप किस तरह के परिणाम देखते हैं कि अगर उन्होंने एडवाइजरी नहीं मानी सरकार की तो किस तरह के घातक परिणाम हो सकते हैं?
जी, निश्चित रूप से अगर एडवाइजरी नहीं मानी और आइसोलेट नहीं किया तो ये कॉमन पीपल के अंदर फैलने लग जाएगा और फिर इसको रोकना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। हमारे यहाँ पे जिस तरीके की अभी वर्तमान के अंदर जो स्वास्थ्य को लेके जो सोर्सेज हैं वो थोड़े लिमिटेड हैं in comparison to Italy and America. जब उन जैसे देशों के अंदर ही ये बड़े घातक हो रहा है। तो हमारे अंदर अगर लोगों ने एडवाइजरी नहीं मानी तो निश्चित रूप से घातक परिणाम होंगे। और अगर सभी लोगों ने, सभी भारतीयों ने समझदारी से काम लिया, हमने, हम अपने आप को आइसोलेट कर लेंगे तो निश्चित रूप से बड़ी जल्दी हम इस कोरोना पे विजय प्राप्त कर लेंगे।
doctor साहब, ये तो आपने आम जनता के लिए बात कही, मैं यहाँ पर आपसे ये भी जानना चाहता हूँ, क्योंकि आपने पूरे भारत में आप भ्रमण करते करते रहते हैं, पूरे राजस्थान में आपने लोगों को भी देखा है, यहाँ के हॉस्पिटल्स की स्थिति भी देखी है, तो आप क्या सरकार को सजेस्ट करना चाहेंगे, केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो, उनको आप क्या ये सजेशन देना चाहेंगे कि किस तरह के हॉस्पिटल्स हों, किस तरह की उसमें तैयारियां हों? हालांकि वो अपने तरीके से पूरी तरह से कर रहे हैं, लेकिन बावजूद इसके, क्योंकि हमारे यहाँ पर स्टाफ की कमी है, हमारे यहाँ पर सुविधाओं की कमी है, तो इन सबको देखते हुए आप क्या सजेस्ट करेंगे कि, कि अलग से वार्ड होना चाहिए, अलग से हॉस्पिटल होना चाहिए, किस तरह का सजेशन देना चाहेंगे आप?
जी, इसके अंदर ईश्वर ना करे ये बीमारी ना फैले हमारे यहाँ समाज में और बड़ी जल्दी ठीक हो जाए, लेकिन अगर ये फैलती है जैसे कि इटली और अमेरिका में हो रहा है, अगर ये उस तरीके से फैलती है तो हमें स्वास्थ्य के लिए सुविधाओं की अति ज्यादा आवश्यकता पड़ेगी। और उसके अंदर सबसे ज्यादा जरूरत जो इसके अंदर पड़ती है, जब इसके अंदर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पे इन्फेक्शन होने लगता है तो वेंटिलेटर की जरूरत पड़ती है, जो कि हमारे यहाँ काफी कम संख्या में है। अगर ऐसी कोई स्थिति आती है तो निश्चित रूप से वेंटिलेटर्स हैं, उनकी संख्या गवर्नमेंट को बढ़ानी पड़ेगी।
कब आती है, थर्ड स्टेज पे आती है या फोर्थ स्टेज पे आती है?
नहीं, इसके अंदर स्टेज तो ये है कि 90% लोग स्वतः ही बिना उस स्थिति में जाए ही ठीक हो जाते हैं। जो कुछ परसेंट लोग हैं जिनको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पे जाके जब ये अटैक करता है वायरस, तब उनको श्वास लेने में तकलीफ होती है, लंग्स में वो म्यूकस बनने के कारण श्वास नहीं ले पाते हैं, उस समय उनको वेंटिलेटर की आवश्यकता।
doctor साहब, आपने जो जानकारी दी हम आपके लिए वो धन्यवाद देना चाहेंगे, लेकिन हम ये चाहते हैं कि एक सवाल और जो हमारे दर्शक हैं वो अभी मेरे को उन्होंने व्हाट्सएप पे भेजा है, वो सवाल ये है कि उनका ये कहना है कि उनकी जो धर्मपत्नी है वो प्रेग्नेंट है, तो उनको घर में कौन-कौन से एहतियात बरतने चाहिए, उनको क्या ऐसा करना चाहिए कि जो उनके गर्भ में, उनकी पत्नी के गर्भ में जो बच्चा है वो भी बच सके और उनकी पत्नी भी बचाव इससे कर सके, उनको क्या-क्या घर में ट्रीटमेंट करना चाहिए?
इसके लिए उन्हें कोई विशेष कुछ अलग करने की जरूरत नहीं है। जो साधारण लोगों को करना है, घर में रहें, खूब पानी पिएं, नींबू पानी का सेवन करें, मौसमी संतरा इनका सेवन करें और अपने हाथों को बार-बार धोते रहें। और कोई भी विशेष प्रिकॉशन लेने की आवश्यकता नहीं।
doctor साहब देखिए, जी doctor साहब, हमारा जो ये कार्यक्रम इस समय फेसबुक के माध्यम से और यूट्यूब के माध्यम से लोग देख रहे हैं, तो उनके सवाल भी लगातार जो है वो हमारे पास आ रहे हैं। ये देखिए, एक नोएडा सेक्टर 26 से मुकेश कुमार जी हैं, उनका ये मैसेज आया है मेरे पास। वो एक कह रहे हैं कि छोटे बच्चे जो हैं वो जिद कर रहे हैं बाहर खेलने की, तो उनको घर से बाहर क्या ग्लव्स पहना के खेलने के लिए भेज सकते हैं, या उनको लिए ऐसी क्या सुविधा करें कि वो घर के बाहर खेल सकें?
बिल्कुल नहीं, किसी भी हाल में बाहर नहीं जाने दे। छोटे बच्चों को तो हमें विशेष ख्याल रखना है कि उनको बिल्कुल भी कितनी भी जिद करें, इस समय की वर्तमान सिनेरियो में उनको कतई भी बाहर नहीं जाने दें।
देखिए, एक और ये शर्मिला जी हैं जिनका मैसेज आया है, ये आया है झुंझुनू से, इनका मैसेज आया है। इन, इन, इनका ये कहना है कि घर में हम किस तरह से कौन सी चीज बनाएं और घर के जो बुजुर्ग हैं वो हम लोगों का कहना नहीं मानते हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा बुजुर्ग और बच्चे जो हैं उनकी देखभाल करनी है, लेकिन हमारे जो घर के बुजुर्ग हैं वो उनका कहना नहीं मान रहे, तो उनको किस तरह से प्रॉब्लम हो सकती है। वो कह रहे हैं कि एक बार doctor साहब ये बता दें तो ज्यादा हो सकता है ये बात मान लें, तो इस समय ये हमारा कार्यक्रम देख रहे हैं।
जी जी, जैसे अभी मैंने आपको बताया कि इसके अंदर जो बुजुर्ग हैं उन्हीं को सबसे ज्यादा नुकसान हो सकता है, तो निश्चित रूप से उन बुजुर्गों से मेरा निवेदन है कि वो जो भी ये गवर्नमेंट एडवाइजरी कर रही है उसको फॉलो करें, जिससे कि वो स्वस्थ रह सकें।
doctor साहब, जो भी, क्योंकि लगातार जो लोगों के सवालों का सिलसिला है वो तो चलता रहेगा और हम उन सब सवालों के जवाब भी लगातार हमारे CityLive के माध्यम से देते रहेंगे। आपने जो भी जानकारी दी उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और हम हमारे दर्शकों से यही कहना चाहेंगे कि वो लगातार अपना ख्याल रखें, सोशल डिस्टेंस जो है वो बनाए रखें और घर में भी हर 15 से 20 मिनट में अपने हाथों को पूरी तरह से ऊपर नीचे से साफ करते रहें, साफ सुथरे कपड़े पहने, स्वच्छता का विशेष ख्याल रखें, तो निश्चित रूप से हमारी जीत होगी और कोरोना की हार होगी। Dr. Ashok Choudhary, आपका CityLive से जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
धन्यवाद, thank you.